Hello friends, welcome to our own channel Dailystock. तो आज हम आपको माएस्ट्रो इलेक्ट्रॉनिक पे Share Analysis बताने वाले हैं और साथ ही में आपको ये भी बताएंगे कि आपको इस शेयर में निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही में हिट द बेल आइकन। सबसे पहले हम आपको कंपनी के बारे में बताएंगे कि कंपनी क्या काम करती है, देन उसके कॉम्पिटिटर्स कौन-कौन है, शेयर प्राइस चार्ट बताएंगे, शेयर होल्डिंग पैटर्न बताएंगे एंड क्वार्टरली रिजल्ट का एनालिसिस करेंगे। लाइक क्वार्टरली वाइज कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है और ईयरली वाइज कंपनी ने कैसा परफॉर्म किया था पिछले टाइम पे। So let's begin. Maestro electronic and communication limited ये प्राइमरली एंगेज्ड है किस चीज़ में? ये डिज़ाइन करती, डेवलपमेंट करती और मैन्युफैक्चरिंग करती है प्रोडक्ट्स का, इक्विपमेंट का, सर्विसेज का, जो basically cardiology, gynaecology, critical care patient and disease management in medicine, इन सब में यूज़ किया जाता है। तो बेसिकली ये ऐसी मशीन्स बनाती है जो इन सारी जगह यूज़ किए जाते हैं, इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स बनाई, बनाती है। और कंपनी और भी चीज़ों में एंगेज्ड है, जैसे कि फाइनेंशियल इंक्लूजन, अ, उसके लिए प्रोडक्ट्स बनाना। ओके, मार्केट कैप है 37.8 करोड़ का, तो ये एक स्मॉल कैप कंपनी है जिसका स्टॉक प्राइस टू अर्निंग है 37.27.4 और इंडस्ट्री का 25.1। तो इंडस्ट्री के कंपैरिजन में थोड़े से आपको ज़्यादा प्राइस में मिल रहा है और बुक वैल्यू है 40.4 और करंट प्राइस है 68.6। तो बुक वैल्यू के कंपैरिजन में भी थोड़ा आपको ज़्यादा प्राइस में मिल रहा है। रिटर्न्स देखेंगे कंपनी के तो 30.7% और आर ओ सी है और कैपिटल पे जो रिटर्न है वो है 38.6। मतलब कि पिछले साल ये जो रिटर्न्स होते हैं वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे काउंट करते हैं। तो पिछले साल जो रिटर्न है, आई मीन जो प्रॉफिट है वो काफ़ी अच्छा खासा आया, तभी कंपनी के जो रिटर्न्स है वो इतने अच्छे हैं, 30.6%, 30.7%। बाकी नॉर्मली 15 टू 20% का रिटर्न अगर कोई कंपनी देता है तो काफ़ी अच्छा माना जाता है। डेट कंपनी के पास 1.47 करोड़ है, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। प्लेज परसेंटेज यहाँ पर ज़ीरो है, मतलब दिसंबर 2020 तक ऑलमोस्ट प्रमोटर का जो स्टेक है वो प्लेज पे था, लेकिन उस क्वार्टर के बाद कंपनी ने सारा अनप्लेज कर दिया, तो ये काफ़ी पॉजिटिव चीज़ है।
अब यहाँ पर बात करेंगे फाइनेंशियल ट्रेंड की, तो 2018 में कंपनी का रेवेन्यू था 10 करोड़ का और उस टाइम कंपनी 25 लाख के लॉस में थी। 2019 में भी 10 करोड़ का रेवेन्यू था, 2020 में 20 में 14 करोड़ का रेवेन्यू था, 2021 में 48 करोड़ 51 लाख का था रेवेन्यू। तो 2021 पैंडमिक के टाइम कंपनी का रेवेन्यू काफ़ी अच्छा खासा था और इतना रेवेन्यू कंपनी ने अपने कितने सालों, मतलब है ना 10 साल समझ लीजिए, इतना रेवेन्यू कंपनी ने कभी भी इतना नहीं किया। हर टाइम कंपनी 8, 9, 10, 11, 12 इतना रेवेन्यू करती थी, इससे ज़्यादा कंपनी रेवेन्यू नहीं कर पाती थी। और उस टाइम कंपनी को मुनाफा भी 5 करोड़ 65 लाख का हुआ। चलो 2021 में कंपनी ने इतना अच्छा रेवेन्यू किया, उस टाइम जो प्लेज परसेंटेज था कंपनी का वो भी सारा कंपनी ने अनप्लेज कर दिया फिर से, तो काफ़ी अच्छी बात है। लेकिन अभी भी कंपनी क्या इतना रेवेन्यू कर पा रही, अगर कर पा रही तो काफ़ी अच्छी बात है, लेकिन ऐसा नहीं है। जून 2021 में कंपनी ने 3 करोड़ 43 लाख का रेवेन्यू किया, सितंबर में 1 करोड़ 99 लाख का किया और दिसंबर में 2 करोड़ 85 लाख का किया। तो ओवरऑल अगर हम देखेंगे तो कंपनी ने 8 से 8.5 करोड़ जितना रेवेन्यू किया है, जबकि सितंबर जून 2020 में 15 करोड़ 59 लाख, सितंबर में 27 करोड़ का, दिसंबर और मार्च में 2-2 करोड़ का कंपनी ने रेवेन्यू किया। तो सितंबर और जून में इतना अच्छा रेवेन्यू किया कि कंपनी का रेवेन्यू इतना खासा, इतना अच्छा खासा बड़ा है। जून, सितंबर और दिसंबर का अगर हम देखेंगे तो कंपनी ने यहाँ पर टोटल कुछ 94-95 लाख का प्रॉफिट कर चुकी है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। जो कंपनी यहाँ पर 14 करोड़ 10 करोड़ पर 35 लाख का प्रॉफिट करती थी वो अभी इतने लैक्स के प्रॉफिट पे आ गई है। अगर मार्च में कंपनी लॉस नहीं करती है और इसी तरह रेवेन्यू करती है तो 1 करोड़ से ऊपर कंपनी का प्रॉफिट आ जाएगा। तो ये अच्छी बात है कि पहले के कंपैरिजन में प्रॉफिटेबिलिटी कंपनी की बड़ी है। बट ओवरऑल अगर हम देखेंगे तो रेवेन्यू तो फिर से वही हो गया जैसे पहले करती थी, तो इतना कुछ इंटरेस्टिंग और फाइनेंशियल्स इतने अच्छे नहीं लग रहे हैं। प्रमोटर्स देखेंगे 59.65 से 63.81 हो गए, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। प्रमोटर्स का स्टेक इंक्रीज हुआ है। फॉरेन इन्वेस्टर्स 0.23 से 0.20, उन्होंने बीच में डिक्रीज भी कर दिया था, फिर से उन्होंने 0.21% लिया है, 0.20। डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स 0 है अभी। पब्लिक 40.12 से 35.99। हाँ, जब दूसरे इन्वेस्टर्स होंगे तो प्रमोटर, I mean जो शेयर होल्डर, I mean जो पब्लिक है, रिटेल इन्वेस्टर्स, छोटे इन्वेस्टर्स, उनके पास थोड़ा कम ही होगा। तो यहाँ पर ओवरऑल तो ज़्यादा स्टेक तो अभी प्रमोटर के पास ही है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। तो प्रमोटर होल्डिंग कंपनी की ठीक ठाक है।
कॉम्पिटिटर्स अगर हम देखेंगे तो बेसिकली ये मिसलिनियस में आ गया है, इसका कोई इसकी कंपैरिजन में नहीं है। तो यहाँ पर मिसलिनियस में जैसे Gujarat gas, PB fintech, I E X, C D S L, century plyboard, camp service, B S E, M I T S. तो ऐसे कोई कंपेयर हम कर नहीं सकते क्योंकि सब अलग-अलग चीज़ें कर रहे हैं उसलिए। अगर हम फाइव ईयर हाई देखेंगे तो वन फोर्टी सेवन पॉइंट फिफ्टी और करंटली sixty nine point ninety five. अभी ये लास्ट थर्सडे या फिर उससे पहले वेडनेसडे को थर्टीन पॉइंट नाइनटीन परसेंट भागा था, ठीक है, और एक हफ्ते में ये तीस परसेंट इतना कुछ भाग गया है, मतलब इतना ये पचास रुपये से कुछ अस्सी रुपये पे आ गया है, तो अच्छा खासा ये एक हफ्ते में भागा है। और अगर आप देखेंगे तो पहले ये कुछ इतना ही चलता था सिक्सटी सेवन जितना, जून टू थाउजेंड ट्वेंटी के बाद इसमें अच्छा खासा हाइक आया, वन फोर्टी सेवन पे ये शेयर गया, उसके बाद फिर से गिरने लगा और वहीं पे ये घूमने लगा। तो चांसेस है अब इस शेयर के थोड़ा नीचे आने के, ठीक है, वरना ये यहीं पे घूमता रहेगा। तो अगर आपको निवेश करना है ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से तो आप कर सकते हो, बाकी आप ये शेयर को रडार पे रख सकते हो ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव के लिए। अगर आपको, अ, Maestros electronics and communication and tele communication के बारे में आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो please like and share and subscribe our channel. Thank you.